दुनिया के देश, खास तौर पर वो बड़े देश जो आज लीग में बने रहने के लिए हाथ पांव मारने में लगे हैं, वो ये अच्छे से जानते हैं कि जहां भारत खड़ा होगा वो पलड़ा ज़्यादा मजबूत होगा, जिससे भिड़ना या टक्कर लेना सही नहीं होगा। और ये बात अमेरिका, यूरोप अच्छे से समझते हैं। वहीं अब इन सब में खाड़ी देशों की एंट्री भी होती हुई दिखाई दी है। वो इसलिए भी क्योंकि जिस तरह भारत ने हाल के वर्षों में रफ्तार पकड़ी है, उसने सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है। यही वजह है कि अमेरिका हो या ईरान, भारत से वन ऑन वन नहीं करना चाहते हैं, वो भारत को साथ रखना चाहते हैं, जिसकी झलक हाल ही में देखने को भी मिली है, जहां हमने आपको बताया था कि भारत से संबंधित दो जहाज़ों को निशाना बनाया गया है, जिसमें पहले ये लग रहा था कि ये काम विद्रोहियों का है, लेकिन फिर अमेरिका एकदम से आता है और कहता है कि इसमें ईरान का हाथ है। फिर खबर ये सामने आई जिसमें ईरान ने भी सफाई दी कि उसका इसमें कोई भी हाथ नहीं है, जो किया है वो हूती विद्रोहियों का ही किया धरा है। लेकिन यहाँ भारत ने फिलहाल के लिए कोई बड़ा एक्शन नहीं लिया है। बस भारत ये देख रहा है कि आखिर हो क्या रहा है, क्योंकि आप जानते ही हैं जियोपॉलिटिक्स का खेल ही निराला है, जिसमें जल्दबाजी सबसे बड़ा दुश्मन होती है। यही वजह है कि एक तरफ ईरान है जो भारत से ये कह रहा है कि अमेरिका गाजा में जो कुछ भी हो रहा है उसको दबाने के लिए ये सब कर रहा है, उसका इसमें कोई भी हाथ नहीं है। वहीं अमेरिका पहले ये बता चुका है कि ये सब कुछ ईरान की तरफ से ही हुआ है। अब ईरान को आप यूँ समझ सकते हैं कि उसको कुछ हासिल करना है, वो ये सब कुछ कर सकता है, क्योंकि जब तक कोई प्रूफ नहीं है कुछ नहीं किया जा सकता है। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जहाँ पर हमला हुआ है वो जगह ईरान और पाकिस्तान से काफ़ी करीब है, वहीं हूती विद्रोहियों से ये काफ़ी दूर है। वैसे आप सबकी क्या राय है, इसमें किसका दोष हो सकता है? यहाँ अमेरिका ऐसा इसलिए भी कर रहा है क्योंकि वो भारत को साथ लाना चाहता है, क्योंकि यूरोप के कई देश अरब सागर में हूती विद्रोहियों के हमले को लेकर साथ नहीं आ रहे हैं, जिसमें स्पेन, इटली, फ्रांस तो हैं ही, साथ ही ऑस्ट्रेलिया भी साथ खड़े होने से मना कर चुका है। चूँकि भारत अरब सागर को जानता है और अगर भारत मैदान में उतरता है तो हूती विद्रोही भागते हुए मिलेंगे, जिसमें ईरान ये चाहता है कि भारत इसमें शामिल ना हो, लेकिन अमेरिका भारत को जोड़ने के प्रयास में है ताकि वो अपनी ताकत में इजाफा कर सके। वैसे भारत तो अपनी तरफ से इन्वेस्टिगेशन कर ही रहा है, उसके नतीजे आने ही वाले हैं, फिर पानी की तरह सब कुछ साफ होता हुआ दिखाई देगा। फिर जिसने भी ये किया होगा, फिर भारत खड़ा होगा उनके सामने और तब बचने का कोई भी मौका नहीं होगा।